हेलो एवरीवन, मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बिल्कुल जबरदस्त होंगे। और NCERT उदाहरण संख्या 9 से 12 करने वाले हैं आज की क्लास में, और आप देख रहे हैं पाठ 8 जिसका नाम है त्रिकोणमिति का परिचय। याद दिला दूं आपको, प्रश्नावली 8.2 हमने कर लिया है। सर्वसमिकाएं जो तीन प्रयोग में आती हैं उनको मैंने सिद्ध करा दिया था एकदम जबरदस्त तरीके से। तीनों सर्वसमिकाएं आपको याद भी होनी चाहिए। कौन कौन सी थी? पहली सर्वसमिका थी आपकी sine square theta plus cos square theta equal to one, दूसरी थी sec square theta equal to one plus tan square theta, और तीसरी थी cosec square theta equal to one plus cot square theta. ये तीनों सर्वसमिकाएं बिल्कुल जबरदस्त तरीके से बिल्कुल लर्न होनी चाहिए। किस तरीके से याद करना है अभी बताऊंगा जब मैं ये उदाहरण संख्या 9 से 12 कराऊंगा। ये तीन तरीके से तो याद होनी चाहिए, और किस किस तरीके से याद होनी चाहिए ये भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये उदाहरण जो है बहुत ही जबरदस्त हैं, सारे के सारे उदाहरण इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से देखेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और जरूरी बात, उसके बाद हम आज की क्लास स्टार्ट करेंगे उदाहरण संख्या 9 से। जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर 12वीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं केजी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं करना पड़ता है, सब कुछ आपके लिए निःशुल्क है। जरूरत है आपको सिर्फ और सिर्फ मेहनत करने की, जबरदस्त मेहनत करेंगे और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में जबरदस्त नंबर लाएंगे, अपना भी नाम रोशन करेंगे, माँ बाप का रोशन नाम करेंगे, और भाई मेरा भी नाम रोशन होगा उसी से, है ना। तो ये काम आपको करना है, जबरदस्त मेहनत करनी है, और 95 प्लस का सपना जो आपका हमारा है उसको जरूर एकदम सच करने वाले हैं हम। जरूरत है दोस्त आपके मेहनत की, है ना। अगर आप नहीं मेहनत करेंगे तो ये सब कुछ सपना का सपना रह जाएगा। जबरदस्त मेहनत कर दो, सब कुछ भूल जाओ, सारी दुनियादारी भूल जाओ, एकदम लग जाओ फोकस पे, क्योंकि बोर्ड एग्जाम देना है 10th class में, समय आपकी जिंदगी में दोबारा नहीं आने वाला। और बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप ग्रैब कर सकते हैं ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं, देखते हैं उदाहरण संख्या 9। ये रहा, बोल रहा है अनुपातों कॉस ए, टेन ए और सेक ए को साइन ए के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब सबको साइन ए के रूप में कैसे लिख सकते हैं, आइए देखते हैं। तो कॉस ए और साइन ए, सबसे पहले कॉस ए को मैं बदलूंगा किसमें, साइन ए में, ठीक है। ध्यान देना, क्या ऐसा कोई रिलेशन आपको पता है, ऐसा कोई संबंध आपको पता है जिसमें कॉस और साइन दोनों आते हैं? बिल्कुल, सर्वसमिका एक। सर्वसमिका एक क्या कहती है कि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक, ठीक है। अब थीटा की जगह पर हमारे पास ए है, तो हम थीटा नहीं लिख के ए लिखें तो ज्यादा अच्छा है, तो इसकी जगह हम ए लिख लेंगे। बात समझ में आ गई?
हमें कॉस स्क्वायर का मान निकालना है इन टर्म्स ऑफ किसके टर्म्स में, किसके पदों के रूप में, साइन के पदों के रूप में। तो साइन को भाई उधर भेज दो, कॉस को यहां पर अकेले खेलने दो, है ना, कॉस को यहां पे अकेला छोड़ दो, साइन को उधर भेज देंगे तो माइनस साइन स्क्वायर ए उधर जाके हो जाएगा। यहां से हमें कॉस ए का मान निकालना है तो हो जाएगा ये स्क्वायर उधर जाएगा, रूट में आ जाएगा one minus sine square A. ये आपका आ गया कॉस ए किसके रूप में, साइन के रूप में। आ रही है बातें समझ में? अब आपके मन में आएगा सर ये स्क्वायर उधर जाता है तो प्लस माइनस होता है, आप भूल गए? नहीं, भूला नहीं हूं मैं। होता क्या है कि कॉस ए का ऋणात्मक मान नहीं लेंगे हम, केवल धनात्मक लेंगे यहां पर, तो इसीलिए मैंने माइनस वाला नहीं लिखा, माइनस वाला लिखना भी नहीं है। क्लियर है बातें? तो आपने देखा कि फर्स्ट पार्ट हमने कॉस ए को कन्वर्ट कर लिया किसके रूप में, साइन ए के रूप में। अब बात करते हैं कि टेन ए को साइन ए के रूप में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो अगर मैं टेन ए की बात करूं ना, टेन ए, अब आपको अच्छे से पता होगा कि टेन ए का जो साइन और कॉस के रूप में फॉर्मूला है वो होता है साइन ए बटे कॉस ए, साइन ए बटे कॉस ए, यही होता है। कॉस ए का मान हमने पहले ही निकाल लिया साइन ए के रूप में, तो आप क्या करेंगे, कॉस ए का ये वाला मान वहां पर रख देंगे, क्योंकि हमें सब कुछ इधर साइन साइन चाहिए। टेन ए को बदलना है साइन साइन के रूप में, सब कुछ यहां पर आपको साइन वाला चाहिए, तो ऊपर तो साइन है, ऊपर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कॉस ए की जगह पर हम लिख सकते हैं under root one minus sine square A. क्या? Under root one minus sine square A. तो आपने देखा कि किस प्रकार से हमने टेन ए को साइन के रूप में बदल दिया। सब कुछ साइन दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा, कोई और रेशियो, कोई और अनुपात नहीं दिख रहा है, कॉस नहीं दिख रहा है, कोसेक नहीं दिख रहा, कुछ नहीं दिख रहा। टेन को हमें साइन के रूप में बदलना था, बदल दिया। इसी प्रकार से आपको सेक को भी साइन के रूप में बदलना है, है ना, सेक को साइन के रूप में बदलना है, तो हम क्या करेंगे, सेक ए को हम लिख सकते हैं व्युत्क्रम वाले फॉर्मूले से one upon cos A. Cos A का जुगाड़ पहले से ही है, तो बस कॉस ए का मान रख दो यहाँ पे, वन अपॉन कॉस ए का मान साइन ए के रूप में क्या है, one minus sine square A. आया मजा, समझ में आ गया पूरा? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, आसान क्वेश्चन था ये तो, बिल्कुल बेसिक। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ चुके हैं पहले, बिल्कुल इसको हल्के में नहीं लेना है, है ना। जबरदस्त क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आया हुआ है। इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर बोर्ड में आ चुके हैं पहले, उसको मैं आपको करा रहा हूँ जब मैं इसी चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। तो वहां देखना और इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। क्लियर है बातें? बढ़ते हैं उदाहरण संख्या 10 की तरफ। ये देखिए आप, उदाहरण संख्या 10 बोल रहा है सिद्ध कीजिए कि sec A in bracket one minus sine A in bracket sec A plus tan A equal to one.
मतलब इस सबको सॉल्व करके हमें क्या सिद्ध करना है, वन सिद्ध करना है। जिस पक्ष को आप सॉल्व कर सकते हैं उसी को लेके चलेंगे। अब क्या वन को लेके चलना जरूरी है यहाँ पे? क्या वन से इतनी बड़ी चीज प्रूव कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। मतलब यहाँ पर हम लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलेंगे और राइट हैंड साइड के बराबर सिद्ध करेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड को उठाओ, उठ जाएगा, बहुत भारी तो नहीं है, है तो थोड़ा सा बड़ा तो दिख रहा है, कोई बात नहीं। Sec A one minus sine A, sec A plus tan A. तो ये हमने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड को उठा लिया। अब हम क्या करेंगे, सबको साइन और कॉस के रूप में लिख देंगे। सबको अपने पास फॉर्मूला है, जैसे सेक ए को साइन और कॉस के रूप में लिखना हो तो हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस ए। ये मत सोचना कि साइन और कॉस दोनों आने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं बोला मैंने। मैंने क्या बताया कि सेक ए की जगह पर साइन आ जाए या कॉस आ जाए, सबको साइन और कॉस के रूप में बदल देना है आपको, ठीक है। तो वन माइनस साइन ए, ये तो पहले से अपने रूप में है, साइन के रूप में है, यहां पर कोई दिक्कत नहीं थी। इसके बाद हम बात करेंगे sec A plus tan A. Sec A को हम फिर से वही लिख देंगे जो अभी लिखा कि वन अपॉन कॉस ए। अरे पता है ना व्युत्क्रम वाला, सेक का व्युत्क्रम कॉस होता है, साइन का व्युत्क्रम कोसेक होता है, टेन का व्युत्क्रम कॉट होता है। याद रखना है हर एक बात, जितनी बातें पीछे पढ़ा चुका हूं सब कुछ भाई पता होना चाहिए, तभी मजा आएगा क्लास में, नहीं तो समझ में सब कुछ आएगा, खुद से कुछ नहीं कर पाओगे, तो ये नहीं होना चाहिए। आ रही है बातें समझ में? टेन ए, टेन ए क्या होता है, साइन ए बटे कॉस ए। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। सब कुछ आपको साइन और कॉस में दिखने लगा। अब फटाफट से इसको सॉल्व कर दो, बात खत्म। कैसे? वन अपॉन कॉस ए, तो इसको लिख देंगे वन माइनस साइन ए, पहले इसको लिख दिया और इसके नीचे लगा दिया कॉस ए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहां पर आप देख पा रहे होंगे, इसको एक ब्रैकेट में बंद कर दो। यहां पर आप देख पा रहे होंगे वन प्लस साइन ए, क्योंकि नीचे का जो लघुत्तम लेने की जरूरत ही नहीं है, दोनों एक जैसे हैं तो इनको एक साथ हम डायरेक्ट लिख सकते हैं। One plus sine A divided by cos A, multiply कर दो इनको, गुणा कर दो, one minus sine A one plus sine A. यहां पर फॉर्मूला लग रहा है A plus B A minus B होता है A square minus B square. समझेंगे इसको दोबारा से, A plus B A minus B, A square मतलब वन का square one, minus B square मतलब साइन ए का स्क्वायर साइन स्क्वायर ए। नीचे क्या हो रहा है, कॉस ए गुणे कॉस ए, क्या हो जाएगा, कॉस ए गुणे cos A cos square A. ये जो one minus sine square A होता है, डायरेक्ट याद होना चाहिए, पहली बार बता रहा हूं, बार बार नहीं बताऊंगा ये बात। यहां देखो, ये तो पता है ना कि ये सर्वसमिका होती है sir, sine square A plus cos square A बराबर वन। तो यहां से हम कॉस स्क्वायर ए का अगर मान निकालते हैं तो ये हो जाता है one minus sine square A. क्या हो जाता है, one minus sine square A. आपके दिमाग में बिल्कुल फिट होना चाहिए कि कहीं भी One minus sine square A आएगा तो हम उसको कॉस स्क्वायर ए लिख सकते हैं। बार बार यहां से गाड़ी नहीं स्टार्ट होनी चाहिए कि सबसे पहले सर्वसमिका sine square A plus cos square A बराबर वन, उसके बाद ये ये सब नहीं, डायरेक्ट याद होना चाहिए। और क्या याद होना चाहिए कि कहीं साइन स्क्वायर ए बराबर ये भी हो सकता है one minus cos square A. जब कॉस स्क्वायर ए को उधर भेजोगे तो ये बनेगा। तो यहां से ये मेन सर्वसमिका थी, यहां से ये दो फॉर्मूले अलग से बन के आते हैं, ये दोनों इस रूप में भी याद होने चाहिए कि कहीं भी one minus sine square A दिखेगा तो आपको कॉस स्क्वायर ए लिख देना है, कहीं भी आपको अगर one minus cos square A दिख रहा है तो आपको साइन स्क्वायर ए लिख देना है। क्लियर है बातें? तो यहां पर मुझे दिख रहा है one minus sine square A, तो डायरेक्टली आपको क्या लिख देना है, कॉस स्क्वायर ए। तो ऊपर लिख देंगे कॉस स्क्वायर ए, नीचे भी यही बैठा हुआ है कॉस स्क्वायर ए, दोनों एक जैसे हैं, काट के एक लिख दो। ये जो एक आ गया ये किसके बराबर है, राइट हैंड साइड के बराबर है, मतलब ये चीज सिद्ध हो चुकी है। आसान है, प्रैक्टिस की जरूरत पड़ती है इस तरह के क्वेश्चंस में। जब मैं आपको NCERT का एक्सरसाइज प्रश्नावली 8.3 करा रहा हूंगा तो उसमें क्वेश्चन नंबर चार में दस पार्ट हैं, वो दस के दसों पार्ट में ऐसी ही कहानी होगी। आपको लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के बराबर सिद्ध करना होगा और ये बिल्कुल कंफर्म क्वेश्चन है, आपके बोर्ड में आता ही आता है सिद्ध करने का, हो ही नहीं सकता कि ना आए। किसी भी साल का उठा के देख लो और हर साल आता है ये। ठीक है, बात समझ में आ गई कि 8.3 का क्वेश्चन नंबर फोर और आज के सारे एग्जाम्पल बहुत ज्यादा जरूरी हैं आपके लिए। ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम उदाहरण संख्या 11 की तरफ और बात करेंगे 11 में क्या बातें हो रही हैं। ये रहा 11 में भी ऐसा ही कुछ सिद्ध करना है, एक लेफ्ट हैंड साइड है और एक राइट हैंड साइड है। यहां पर हम लेफ्ट हैंड साइड को उठाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, cot A minus cos A divided by cot A plus cos A, है ना। देखो दिमाग कैसे लगाना है, सोच क्या होनी चाहिए इस तरह के सवालों को सॉल्व करने के लिए। आपको दिख रहा है कि हमें कोसेक में जाना है, दिख रहा है ना कि कोसेक सिद्ध करना है सर, कोसेक मिल सकता है। कोसेक किसका व्युत्क्रम होता है, साइन का। मतलब अगर हमें साइन मिल गया तो हमें कोसेक भी मिल जाएगा। क्लियर है बातें? तो यहां पर हम क्या करेंगे, सबको फिर से कॉस और साइन में कन्वर्ट कर रहे होंगे। कॉट ए को लिखेंगे cos A divided by sine A. इसी प्रकार से कॉस ए तो पहले से ही कॉस ए है, इसको ऐसे ही लिख दो। सबको यहां पर मतलब सब कुछ आपको साइन ए और कॉस ए के रूप में दिखना चाहिए। इसी प्रकार से आप नीचे भी कॉट ए को लिख देंगे cos A divided by sine A.
है ना। और यहां पर पहले से कॉस ए है तो इसको कुछ भी बदलने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हैं इस स्टेप से इस स्टेप पे आने में पहले कॉट दिख रहा था और कॉस दिख रहा था, अभी आपको सब कुछ क्या दिख रहा है, साइन और कॉस, उसके अलावा कुछ नहीं दिख रहा। अब क्या करेंगे, ऊपर से कॉस ए कॉमन ले लो, है ना, ऊपर से कॉस ए कॉमन ले लेंगे तो क्या बन गया, ऊपर से कॉस ए अगर कॉमन ले लेंगे, यहां से कॉस ए पूरा निकलेगा, ध्यान देना यहां पे, यहां से जब कॉस ए ऊपर से निकल जाएगा, ये पूरा का पूरा निकल गया तो इसकी जगह पे तो एक आ जाएगा, नीचे का साइन ए यहीं पर रहेगा, ये वाला कॉस ए पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा, तो जब पूरा का पूरा बाहर आता है तो वहां पर क्या बचता है, वन। क्लियर है बातें। नीचे भी यही काम कर दो, कॉस ए कॉमन ले लिया, यहां पर भी, यहां पर बच जाएगा एक बटे साइन ए, क्योंकि कॉस ए तो भाई बाहर निकल चुका है, बीच में प्लस का चिन्ह है, प्लस का चिन्ह लगा दिया, ये पूरा का पूरा बाहर निकल चुका है तो ये आ जाएगा। क्लियर है, कुछ नहीं किया, ऊपर से कॉस ए कॉमन, नीचे से कॉस ए कॉमन, जो बच गया उसको कोष्ठक में लिख दिया। कॉस ए से कॉस ए को उड़ा देंगे। अब आपको अच्छे से पता होगा कि एक बटे साइन ए क्या होता है, कोसेक ए, क्योंकि साइन और कोसेक आपस में व्युत्क्रम से संबंधित होते हैं। साइन होता है कोसेक के साथ और कॉस होता है सेक के साथ, और इसी प्रकार से टेन जो होता है ये होता है कॉट के साथ। ये व्युत्क्रम संबंध होते हैं। कौन सा संबंध? व्युत्क्रम संबंध। याद रखना ये चीजें, बार बार बताता हूं इसीलिए जिससे कि भूल ना जाओ कहीं, है ना, भूलना नहीं है। क्लियर है? तो एक बटे sine A, sine A convert हो जाएगा कोसेक ए में, माइनस का एक है, माइनस का एक लिख देंगे, बटे एक बटे साइन ए फिर से आपसे मिला तो इसको भी लिख देंगे कोसेक ए, आगे प्लस का वन है तो प्लस का वन यहां पर लगा देंगे। ये आपका राइट हैंड साइड दायां पक्ष के बराबर आ गया तो इसको लिख देंगे बराबर राइट हैंड साइड, और ये सिद्ध हो चुका है। तो चीजें आसान है, प्रैक्टिस की जरूरत है और फॉर्मूलों को याद करने की जरूरत है। सारे फॉर्मूले आपको याद हैं, प्रैक्टिस जबरदस्त कर लिए, कोई दिक्कत वाली बात कहीं से भी नहीं आएगी। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे अपने उदाहरण संख्या बारह की तरफ। ठीक है, उदाहरण संख्या बारह जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, है ना। जब भी बोर्ड में आता है मैक्सिमम स्टूडेंट्स नहीं कर पाते हैं इसको, क्योंकि इसमें ट्रिक ही ऐसी लगती है कि कहीं ना कहीं अगर आप दिमाग में इस चीज को रखे नहीं है तो नहीं हो पाएगा आपसे। समझ में आ रही है बातें? अगर मैं भी मैं भी टीचर हूं, मैं तो बहुत बार करा रखा हूं इसको, अगर मैं भी पहली बार देखूं तो शायद मुझसे भी ना बने पहली बार, क्योंकि मुझे पता नहीं कि करना क्या है। समझ रहे हो बातों को? तो इसमें एक स्टेप बस आपको याद रखना है, एक स्टेप मतलब इस फॉर्मेट में जब क्वेश्चन दिखेगा sine theta minus cos theta plus one, sine theta plus cos theta minus one, जब भी इस रूप में क्वेश्चन दिखेगा, जैसे मैं सॉल्व कराऊंगा वैसे ही सॉल्व करना है। इस रूप के दो से तीन प्रकार के क्वेश्चंस बनते हैं। दो प्रकार का क्वेश्चन आपके NCERT में ही दिया हुआ है, एक आपके सामने दिख रहा है उदाहरण संख्या बारह। दूसरा जब मैं प्रश्नावली आठ दशमलव तीन कराऊंगा उसका क्वेश्चन नंबर चार का फिफ्थ पार्ट है। क्वेश्चन नंबर चार देखना, उसका फिफ्थ पार्ट देखना नई बुक में। पुरानी बुक अगर आपके पास होगी तो उसमें क्वेश्चन नंबर पांच के फिफ्थ पार्ट में देखना। तो ये इसी प्रकार का क्वेश्चन है, दोनों का एक ही मेथड है, ठीक है। जब मैं कराऊंगा तो याद भी दिलाऊंगा कि देखो मैंने उदाहरण बारह में बताया था ऐसा, है ना। बहुत जबरदस्त है, बिल्कुल ध्यान से समझना। नहीं ध्यान से देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, ये भी बता दे रहा हूं पहले ही। और ध्यान से देखोगे एक बार में समझ में आएगा, ठीक है। एक ही एक ही छोटी सी ट्रिक है, बस उसको पकड़ लिया हो जाएगा काम। आ जाओ देखते हैं क्या है इसमें। सबसे पहली बात, इस रूप रंग का क्वेश्चन दिखेगा, ऊपर एक प्लस वन और माइनस वन दिखेगा, यहाँ पे साइन माइनस कॉस दिख सकता है, साइन प्लस कॉस दिख सकता है, या ये सीधे सीधे आपको कोसेक और सेक में भी दिख सकता है। वो बताऊंगा मैं कितने तरह के आएंगे, सारे तरह आपको करवाऊंगा, कहीं ना कहीं करवाऊंगा। अभी करवा दिया, फिर प्रश्नावली में करवाऊंगा, फिर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में करवाऊंगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है कि इसको करना कैसे है। सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चंस को हम हमेशा किसमें सॉल्व करेंगे, जिसमें यहां पर दिया हुआ है सेक और टेन में दिया हुआ है। हमारे पास यहां पर ना तो सेक दिख रहा है ना तो टेन दिख रहा है। सबसे पहला काम है इसको हमें सेक और टेन में कन्वर्ट करना होगा। तो सबसे पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूं। लेफ्ट हैंड साइड ले लिया मैंने, क्या है ये, sine theta minus cos theta plus one divided by sine theta plus cos theta minus one. ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड ले लिया। मैंने क्या बताया अभी थोड़ी देर पहले कि भाई जिसमें प्रूफ करना है इसी रूप में दिखना चाहिए, सेक और टेन के रूप में। क्या दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, साइन और कॉस के रूप में दिख रहा है। इसको सेक और टेन के रूप में बदलेंगे, कैसे बदल पाएंगे, तो देखो साइन के नीचे अगर कॉस आ जाए तो हमें पता है कि साइन बटे कॉस जो होता है वो टेन होता है। वो क्या होता है, टेन होता है। तो किसी जुगाड़ से अगर इसके नीचे, इस साइन के नीचे कॉस आ जाए तो टेन बन जाएगा। तो ठीक है, सबको कॉस से डिवाइड कर दो, फिर सबके नीचे कॉस लिख दो। साइन थीटा को भी कॉस थीटा से डिवाइड कर दिया, सबको कॉस थीटा से डिवाइड करना है। ऊपर तीन बातें हैं, इन तीनों को कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे। नीचे आपको तीन बातें दिख रही हैं, इन तीनों को भी कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे और देखेंगे क्या बनेगा। तो कॉस थीटा को भी आप कॉस थीटा से डिवाइड कर देंगे, सबको करना है। पढ़े हो ना रूल की अगर आप किसी भी अंश भिन्न में भाग देते हो किसी भी संख्या से तो अंश में भी देना पड़ेगा और हर में भी देना पड़ेगा। तो ऊपर वाले तीनों को मैंने कॉस थीटा से डिवाइड कर दिया। इसी प्रकार से नीचे जो तीन बातें लिखी हुई हैं इन तीनों को भी हम कॉस थीटा से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, जिस प्रकार से मैंने यहां पर कर दिया।
कोई डाउट वाली बात यहां तक नहीं है, अभी कुछ नहीं किया, बस हमने लेफ्ट हैंड साइड को लिया और कॉस थीटा से सबको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, भाग कर दिया। इसके बाद क्या होगा, ये तो कट जाएगा, एक जैसा है, और कट के कितना आ जाएगा वन, ये भी कट जाएगा और कट के कितना आ जाएगा वन। वन को सबसे लास्ट में लिखना है, वन को सबसे लास्ट में लिखना है। ध्यान देंगे, साइन बटे कॉस को मैं लिख सकता हूं टेन थीटा, साइन बटे कॉस को क्या लिख सकता हूं मैं, टेन थीटा, है ना। इसको थोड़ा सा नीचे बराबर का चिन्ह लगाएंगे, यहां पर लगाएंगे। साइन बटे कॉस को लिख दिया टेन थीटा माइनस वन, चलो अभी यहीं पे लिख देता हूं जहां पर आ रहा है, बाद में इसको लास्ट में लिखेंगे। एक बटे कॉस थीटा हो जाता है आपका सेक थीटा, है ना। कॉस का व्युत्क्रम क्या होता है, सेक थीटा। इसी प्रकार से नीचे भी काम कर दो, ये हो गया आपका टेन थीटा साइन बटे कॉस, ये हो गया प्लस का वन, और ये हो गया दोस्त आपका सेक थीटा। यहां तक कोई दिक्कत वाली बात है? बहुत इंपॉर्टेंट है, जबरदस्त तरीके से समझना। अब एक बात और याद रख लो, यहां तक पहुंचने के बाद नीचे आपको कुछ नहीं करना, नीचे कुछ नहीं होगा, अब कुछ भी नहीं होगा, नीचे जैसा है वैसा ही रहेगा। जो भी छेड़खानी करेंगे इस क्वेश्चन में, ऊपर करेंगे, अंश में करेंगे, हर में कुछ भी नहीं करना है, जैसा है वैसे ही रहने दो। तो मैंने क्या बताया, इस एक को सबसे लास्ट में लिख लो। तो आ जाओ ये भी काम कर लेते हैं। Tan theta plus sec theta को आगे लिखेंगे हम, tan theta plus sec theta, इसको आगे लिख लिया, और ये जो माइनस का वन है उसको सबसे आखिरी में लिख दिया, माइनस का वन जो है वो सबसे आखिरी में लिख दिया। मैंने क्या बोला, नीचे कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, अभी कुछ भी नहीं लगाना है सर, तो जैसे ही वैसे ही रहने दो, ठीक है, जैसा है वैसे रहने दो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जो असली खेल स्टार्ट होता है यहां से, यहां तक तो सबको क्लियर है, यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है, सब कुछ आसान था। असली खेल यहां से स्टार्ट होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें किसको कन्वर्ट करना है पता है, एक को, एक को ही बदल देना है। कैसे बदलना है आइए समझते हैं। ये दिया है ना कि इसका यूज करके, तो आपको एग्जाम में नहीं लिखा मिलेगा कि इसी का यूज करके, मिल भी सकता है लेकिन नहीं देते हैं ये लोग एग्जाम वाले, बोर्ड एग्जाम में कुछ नहीं लिखा होता, सीधे लिखा होता है इसको इसके बराबर सिद्ध करो। तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि अगर सेक और टेन वाला है तो ये वाली आइडेंटिटी लगाएंगे, कोसेक और कॉट वाला आएगा जैसा प्रश्नावली में आएगा तो दूसरी आइडेंटिटी लगाएंगे। तो यहां से एक का मान निकालो, एक का मान निकालो, एक का अगर हम मान निकालेंगे तो ये टेन स्क्वायर थीटा उधर जाएगा और क्या बन जाएगा, sec square theta minus tan square theta बराबर एक, है ना, एक का मान इसको उधर भेज दिया। तो मतलब एक की जगह पर ये सारी बातें हम लिख सकते हैं। कौन से एक की जगह पर, इस एक की जगह पर ये सारी बातें हम लिखेंगे। किस प्रकार से ध्यान देंगे, यहाँ पे लिखेंगे। सबसे पहले तो इसको ऐसे ही लिख दो, tan theta plus sec theta, इनको एक ब्रैकेट में डाल दो इन दोनों को।
एक को बदलने की बात कर रहा हूं मैं, एक को क्या बदलेंगे, sec square theta minus tan square theta. तो एक की जगह पे लिख देंगे, अब क्योंकि माइनस लगा है तो ब्रैकेट लगाना बहुत जरूरी है, लिख देंगे यहां पे sec square theta minus tan square theta divided by, भाई नीचे कुछ नहीं करना, चुपचाप से जो है वही लिख दो, सारा खेल ऊपर का है, है ना। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। अब ध्यान देना आगे, यहां पर बन रहा है formula a square minus b square, तो ठीक है लगा दो, जब फॉर्मूला बन रहा है तो सोचना क्यों है, लगा दो। तो हो जाएगा एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, तो एक कोष्ठक में आ जाएगा sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta, और एक ब्रैकेट में आ जाएगा आपका sec theta minus tan theta, sec theta minus tan theta. नीचे कुछ नहीं करना, बार बार बताना पड़ रहा है आपको, नीचे का छाप दो, जैसा है वैसे ही छाप दो, ठीक है। अभी एक बार बाद में रिवाइज भी करा दूंगा, अभी बस समझते रहो, ऊपर का मत सोचो कि क्या हुआ है, स्टेप बाय स्टेप समझते रहो। अभी एक बार मैं पूरा दोबारा से रिवाइज करा दूंगा, फटाफट से देखेंगे। यहाँ पे, यहाँ देखो, यहाँ पे दो पद हैं, दो पद हैं, ये एक पद हो गया और ये सब चीजें आपस में गुणा हो रही हैं तो ये दूसरा पद हो गया। इन दोनों पदों में कुछ कॉमन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है सर। यहां भी sec theta plus tan theta है, यहां भी sec theta plus tan theta है, बाहर निकालो इनको, बाहर निकालो, इनसे बाहर मिलेंगे, इनको बाहर निकाल दिया किसको, sec theta plus tan theta को बाहर निकाल लिया, ठीक है, इनको उठा के बाहर निकाल लिया। जब बाहर निकाल लेंगे तो क्या होगा, ब्रैकेट में क्या बचेगा, ये तो पूरा का पूरा बाहर आ चुका है, यहां पर वन बच जाएगा, माइनस का चिन्ह है, माइनस का चिन्ह लगाएंगे, ये पूरा का पूरा sec theta plus tan theta बाहर आ चुका है, ये बच जाएगा यहां पे sec theta minus tan theta. नीचे भाई वही छाप दो जो पहले था, क्या, tan theta plus one minus sec theta. फिर से समझेंगे कॉमन कैसे लिया, कॉमन ले लिया, ये चीज यहां भी दिख रही, यहां भी दिख रही, इन दोनों को बाहर निकाल लिया, इसकी जगह पे वन बच गया, यहां पर ये बच गया। अब ये जो माइनस का चिन्ह है अंदर गुणा कराएंगे, अंदर गुणा कराएंगे तो क्या बनेगा, जगह की कमी आ रही है, कोई बात कोई बात नहीं, हो जाएगा। यहां देखना, ये तो पहले लिख दो sec theta plus tan theta, इसको तो वैसे ही छाप दो जो ब्रैकेट के बाहर है आपका sec theta plus tan theta, उसको वैसे ही लिख दिया। अब जो ब्रैकेट में चीजें हैं इनको माइनस को अंदर जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये माइनस सेक थीटा हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस का टेन थीटा हो जाएगा। बटे में नीचे क्या आएगा, ध्यान देंगे, नीचे क्या आएगा, नीचे तो वही रहेगा सर कि tan theta plus one minus sec theta, नीचे तो वही रहेगा। अब यहां पर ध्यान देना, यहां पर ध्यान देना, यहां पर, यहां देखो नीचे जो लिखा है और ये वाले कोष्ठक में जो लिखा है दोनों बातें एक ही जैसी होंगी। आओ देखते हैं है कि नहीं है। यहां पर tan थीटा लिखा है, यहां पर भी प्लस का tan थीटा, यहां पर प्लस का वन है, यहां भी प्लस का वन है, यहां माइनस का सेक थीटा, माइनस का सेक थीटा, उड़ा दो, इन दोनों को उड़ा दो, आपका कितना आ गया, यहां से आंसर जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, sec theta plus tan theta. यहां से हमने निकाल लिया sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta, ये सिद्ध हो चुका है। लेकिन अपने को तो भाई ये सिद्ध करना है sec theta minus tan theta. इसके दो तरीके हैं, अब यहां से वहां से यहां जाने के दो तरीके हैं, दोनों बता दूं या आसान वाला बता दूं आपको? आ जाओ सीखते हैं, आसान वाला ही सीखते हैं। ये अपने पास आ चुका है, यहां पर बता देता हूं, ये हटा के ध्यान देना, यहां पे यहां पर बता देता हूं आपको कि आपके पास अभी आ चुका है sec theta plus tan theta, लेकिन सर हमें प्रूव जो करना था वो तो ये प्रूव करना था, यहां तक कैसे पहुंचे, नीचे वहां पर कुछ नहीं है, यहां पर sec theta minus tan theta है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऊपर नीचे इसी से गुणा कर दो जो नीचे चाहिए, है ना, ऊपर नीचे इसी से गुणा कर दो जो नीचे चाहिए। Sec theta minus tan theta अपने मन से यहां लिख दिया, नीचे अपने मन से लिखा, तो ऐसा नहीं है ना कि बस नीचे लिखेंगे, जब आप नीचे किसी संख्या से गुणा करते हैं तो ऊपर भी करना पड़ेगा, तो इसी से ऊपर भी गुणा कर देंगे, किससे, sec theta minus tan theta से, ऊपर नीचे इसी से गुणा कर दिया। गुणा करने पे फायदा क्या हुआ, a plus b a minus b, ये बन गया a square minus b square, है ना, a square minus b square. नीचे जो है उसको रहने दो क्योंकि नीचे वाला तो हमें चाहिए ही। ये जो ऊपर है sec square theta minus tan square theta, यहां देखना ये sec square theta tan square theta को इधर लाएंगे तो माइनस टेन स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अभी यहां भी बताया था ना कि वन की जगह पे मैंने क्या लिखा था, sec square theta minus tan square theta, मतलब एक का मान क्या होता है, sec square theta minus tan square theta. तो sec square theta minus tan square theta की जगह हम लिख देंगे वन, और नीचे अपना वही रहेगा sec theta minus tan theta, और ये अपना राइट हैंड साइड के बराबर आ चुका है। बोर्ड एग्जाम में दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एक बार पूछा गया था कि आपको यही सिद्ध करना है तो आपको यहीं रुक जाना है, और आगे बढ़ना है तो ऊपर नीचे इसी से गुणा कर देना, ऊपर नीचे इसी sec theta minus tan theta से गुणा कर देना, अपने आप फटाफट से आंसर आ जाएगा आपका। बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर एक बार रिवाइज करा देता हूं आपको मैं।
चलो एक बार फटाफट से बताता हूं मैं कि क्या क्या काम किया गया है। मैंने स्टार्टिंग में बताया कि क्वेश्चन अगर साइन कॉस में दिया हो और प्रूव करना है सेक और टेन में, तो इसको हमें बदलना पड़ेगा सेक और टेन में। साइन को टेन में बदलना हमें आता है क्योंकि साइन बटे कॉस टेन होता है, तो इसको भी मुझे क्योंकि साइन बटे कॉस बनाना था इसको, तो इसको मैंने कॉस से डिवाइड कर दिया है ना, तो सबको ही कॉस से डिवाइड कर दिया क्योंकि एक को नहीं कर सकते हैं, सबको ही करना पड़ेगा। तो ऊपर भी तीनों को कॉस से डिवाइड किया, नीचे भी तीनों को कॉस से डिवाइड किया, ये वाला और ये वाला कट के आपस में वन हो गए, ठीक है। और यहाँ साइन बटे कॉस टेन हो गया, यहाँ पर वन आ चुका है, यहाँ पर एक बटे कॉस जो होता है सेक होता है, नीचे भी ऐसे ही हो गया। क्लियर है बात यहाँ तक। इसके बाद मैंने बताया कि इस वन को आखिरी में लिखना है, आखिरी में लिख दिया। नीचे अब कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, शुरू से लेके लास्ट तक देखो नीचे वाला वैसे ही जाएगा, मतलब कि ऊपर की बात केवल और केवल कर रहे होंगे। ऊपर की बात अगर मैं बताऊं आपको तो एक को लिख देना है sec square theta minus tan square theta, एक की जगह पर यह लिख दिया। फिर a square minus b square की आइडेंटिटी लगाया, a plus b a minus b, और यहां से tan theta plus sec theta यहां भी दिख रहा है, tan theta plus sec theta यहां भी दिख रहा है, दोनों में से दोनों को बाहर निकाल लिया, यहां पर वन बच गया और यहां पर यह बात बच गई। माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कराया, मल्टीप्लाई कराते ही ऊपर वाली चीज और नीचे वाली चीज एक जैसी हो गई, काट दिया। यहां से आपके पास ये आ चुका है sec theta plus tan theta. ऊपर नीचे sec theta minus tan theta से मल्टीप्लाई कराया, ऊपर आ गया sec square theta minus tan square theta, जिसको हम वन लिख सकते हैं सर्वसमिका के द्वारा, और नीचे वही रहेगा और आपका राइट हैंड साइड के बराबर हो चुका है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका, ठीक है। तो जबरदस्त क्वेश्चन है, समझ में आ गया होगा मैक्सिमम लोगों के, ठीक है। इसकी एक बार प्रैक्टिस जरूर करेंगे खुद से, और एक बार ट्राई आप करना, खुद से ट्राई करना कि प्रश्नावली 8.3 का क्वेश्चन नंबर 4 का फिफ्थ पार्ट आपसे बन जाए। बिल्कुल ऐसा ही है, इसी का भाई है, वहां पे यहां आ गया होगा कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta, ऐसा कुछ। मतलब यहाँ सेक और टेन में खेलना है, वहां कोसेक और कॉट में खेलना है, बात वही है, बिल्कुल वही नियम है, और यहीं पर आपका आंसर आ जाएगा। वहां पर ऐसा नहीं सिद्ध करना है, यहीं पर आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो आई होप कि ये सारे एग्जाम्पल्स आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ चुके होंगे, ठीक है। तो वीडियो को दोस्त लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर देंगे, क्योंकि चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, है ना। अपने प्यारे और बेहतरीन कमेंट्स के माध्यम से बताएंगे कि कौन से क्वेश्चन आपको बढ़िया से समझ में आ चुके हैं, किस किस क्वेश्चन में, कौन से क्वेश्चन में अभी भी डाउट है आपको, ये सारी बातें आप कमेंट के माध्यम से बताएंगे और इसको शेयर भी करेंगे अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। तो एक छोटी और ज़रूरी बात, उसके बाद आज की क्लास यहीं पर कंप्लीट कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है, मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध हैं। यहाँ पर हम cbse बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कराते हैं, जिसमें Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड है। इसके अलावा वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेज अवेलेबल हैं। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है, मतलब इसके लिए आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं करना पड़ता है। आपको ज़रूरत है सिर्फ और सिर्फ ज़बरदस्त मेहनत करने की, इन सारी चीज़ों को सीखने की। इसके अलावा आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर। और अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप ग्रैब करेंगे ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, अपना ध्यान रखेंगे। आज के लिए इतना ही था। Thank you so much.